हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल swad expert में और मैं हूं अदिति। तो आज हम बना रहे हैं amle ka achar, बहुत ही डिलीशियस बनेगा दोस्तों। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने जो आंवले हैं ना हमारे, देखिए कितने हरे भरे हैं और एकदम ताज़े आंवले हैं। और यहाँ पर हमने आंवले लिए हैं डेढ़ किलो के लगभग। तो यहाँ पर हमने आंवले को अच्छे से धो लिया है और अच्छे से इन्हें पोंछ लिया है। तो चलिए आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ गैस पर हमने एक पतीला रख दिया है, गैस को हमने ऑन कर दिया है और पतीले में हमने डाला है दो से ढाई गिलास पानी। तो अब हमारा जो पानी है वो देख रहे हैं आप, गर्म हो रहा है अच्छे से। तो इसमें हम ना हमारे सारे आंवले डाल देंगे। तो इस तरीके से अचार बनाएंगे तो बहुत जल्दी हमारे जो आंवले होते हैं वो सॉफ्ट हो जाते हैं और बहुत बढ़िया अचार बनता है। देखते रहिए आप वीडियो को पूरा देखिए, बीच-बीच में स्किप करके मत देखिएगा, फुल वीडियो को वॉच कीजिएगा। तो अब हम इसमें डालने वाले हैं आधा चम्मच नमक। हमारे आंवले जल्दी गल जाएंगे नमक डालने से। और साथ ही हम यहाँ पर डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी। तो हल्दी से हमारे आंवले को ना बहुत बढ़िया सा कलर मिलेगा। आपको आगे दिखाऊंगी कि कितने बढ़िया लगेंगे हमारे आंवले। तो चलिए इन्हें मिक्स कर दिया और अब ना इसे हम कवर करेंगे एक प्लेट से। तो प्लेट को हमें पूरा कवर नहीं करना है, नहीं तो होगा क्या, उबाला आएगा और सारा पानी बाहर गिरेगा। तो यहाँ धीमी आंच पे जब तक हमारे आंवले उबल रहे हैं, तो दूसरी तरफ मैं इस तरफ भी काम कर रही थी गैस पर। तो मैं उस तरफ बना रही थी फ्राइड राइस बच्चों के लिए। तो यहाँ मेरे फ्राइड राइस भी लगभग बन करके तैयार हो गए हैं। तो अब इसको हम फाइनल टच दे रहे हैं हरे धनिए के साथ। तो मेरे आंवले के साथ साथ यहाँ पर मेरे फ्राइड राइस भी बच्चों के लिए तैयार हो गए हैं। तो चलिए यहाँ देख लेते हैं आंवले को। तो यहाँ पर मैंने आंवलों को कवर कर दिया था ढक्कन से और अब देखते हैं, चेक कर लेते हैं हमारे आंवले कैसे हैं। तो देखते हैं एक आंवला निकाल करके, गरम बहुत है क्योंकि उबल रहे हैं। तो आप देख रहे होंगे, देखिए इनमें ना इस तरीके से लाइनें आ गई हैं। ये साइन है कि आपके जो आंवले हैं वो अच्छे से गल चुके हैं, सॉफ्ट हो गए हैं आपके आंवले। देखिए गरम बहुत है, फिर भी आपको तोड़ करके दिखा रही हूँ मैं। तो हमारे जो सारे आंवले हैं ना बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। हमने यहाँ पर गैस को बंद कर दिया है, बस इतना ही हमें इन्हें सॉफ्ट करना है। तो चलिए अब हम इन्हें निकाल लेते हैं साइड में। तो बड़ी परात में मैंने आंवलों को निकाल करके रख दिया ताकि वो जल्दी से ठंडे हो जाएं। जब तक वो ठंडे होते हैं तब तक हम यहाँ पर हमारे मसाले देख लेते हैं। चार चम्मच यहाँ पे जीरा लिया है मैंने और चार चम्मच ही मैंने यहाँ पर जो दाना मेथी होती है ना उसको लिया है। अचार में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है इसका। और पीली सरसों, पीली सरसों भी मैंने यहाँ पर चार चम्मच भर के लिए है। टेबल स्पून जो बड़ा चम्मच होता है ना उसी से। तो यहाँ पर लिया एक ग्राइंडर जार और इस जार में हम डाल देंगे हमारी मेथी और डाल देंगे हमारा जीरा और इसी के साथ हम यहाँ पर डाल देंगे हमारी जो सरसों है उसको। तो चलिए इन सारी चीज़ों को ना हम पीस लेंगे। पीसना कैसे है, इनका फाइन पाउडर नहीं बनाना है दोस्तों, इनको हमें थोड़ा सा दरदरा ही रखना है। तो देखिए हमारा जो मसाला है पीस करके रेडी है। दिखा रही हूँ आपको। इस तरीके का दरदरा जो मसाला होता है ना, यही अच्छा लगता है हमारे अचार में। और ये जब अचार बनता है ना तो तेल के साथ भी हमारे मसाले बहुत अच्छे से फूल जाते हैं। अब हमारे जो आंवले हैं देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं, बिल्कुल येलो यानी कि गोल्डन, जैसे कि सोना हो बिल्कुल, है ना। तो हमारे आंवले ठंडे हो गए हैं तो इनके जो बीज हैं उन्हें हम रिमूव कर देंगे। तो इस तरीके से आप इनकी फलियों को, कलियों को अलग-अलग निकाल करके कर दीजिए। दोस्तों पहले भी मैंने आपके साथ आंवले के अचार की एक रेसिपी शेयर करी है, अगर आपने नहीं देखी है तो मेरे चैनल पे आप जाकर के ज़रूर देखें। और इसी के साथ ही मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है एक बहुत ही बढ़िया सी आंवले की चटनी, बहुत ही मस्त रेसिपी है वो दोस्तों। अगर आपने नहीं देखी है तो आप जाकर के ज़रूर देखें उसे और ज़रूर बनाएं। आंवले का मौसम है तो आंवले की चटनी, आंवले का अचार बना करके खाइए और इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं कई दिनों तक, इंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं, इसका येलो कलर देखिए कितना अच्छा लग रहा है, जैसे कि ना कहना चाहिए सोना हो, बिल्कुल येलो येलो गोल्ड सा लग रहा है। और सही बात भी है, क्या ये किसी खजाने से कम है? सेहत का खजाना होता है आंवला, खाना चाहिए, अपनी डाइट में इसे शामिल करना चाहिए, बहुत मस्त अचार बनेगा। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप कि मैंने गैस पर रख दी है एक कढ़ाई। तो कढ़ाई में हम डाल रहे हैं सरसों का तेल। और जो अचार होते हैं ना दोस्तों, सरसों के तेल में ही अच्छे लगते हैं, तो आप सरसों के तेल में ही बनाएं, काफ़ी टाइम तक टिके रहते हैं सरसों के तेल में जो भी हम अचार बनाते हैं, टेस्ट बहुत बढ़िया आता है उसका। तो यहाँ पर मैं लगभग दो कप होते हैं ना, दो कप के लगभग यहाँ पर मैंने तेल डाला है सरसों का। और जो सरसों का तेल है जब तक अच्छे से गर्म ना हो जाए, इसका जो कच्चापन होता है ना, जो कड़ास होती है वो निकल जाए और हमारे तेल का जो कलर है जब तक चेंज ना हो जाए तब तक हमें गर्म करना है। तो अब आप देख रहे होंगे इसमें से धुआं उठ रहा है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो हमने यहाँ पर गैस को बंद कर दिया है।
बंद इसलिए करा है ताकि हमारे जो मसाले हम डालें वो एकदम से ना जलें और थोड़ा सा ना टेम्परेचर को हमें डाउन करना है तेल का, ताकि हमारे जो मसाले हम डालेंगे वो एकदम अच्छे से धीमी आंच पे सीकें और हमारे जो मसाले हैं वो जले ना। तो ये जो छोटा चम्मच है ना, हम जिससे खाना खाते हैं उससे भी बहुत छोटा चम्मच है, तो वो भर के मैंने एक चम्मच यहाँ पर हींग डाल दी है। हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है अचार में। और जो अब हमने मसाला पीस करके रखा था ना, जीरा, मेथी और सरसों, वो हमने डाल दिया। आप देख रहे होंगे कि तेल अभी कितना गर्म है, गैस हमने बंद कर रखी है। तो इसी गर्म तेल में जो हमारे मसाले हैं अच्छे से भुन जाएंगे। और मसाले डालते ही बहुत बढ़िया सी खुशबू आ रही है और जो मसालों में नमी होती है ना वो भी ख़त्म हो जाएगी। तो हमने यहाँ पर एक चम्मच भर के हल्दी डाल दी। हल्दी हमने पहले भी डाली थी। तो हमारा अचार बढ़िया सा तीखा बने, चटपटा बने। तो दो चम्मच भर के हमने यहाँ पर डाली है लाल मिर्च और दो चम्मच ही हम यहाँ पर नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि हमारे डेढ़ किलो आंवले हैं तो उसके हिसाब से बिल्कुल मसाले यहाँ पर परफेक्ट हैं। तो चलिए मिक्स कर लेते हैं एक बार। देखिए हमारे जो मसाले हैं ना, गरम था तेल उसी में बहुत अच्छे से सीख गए हैं और आगे भी ये जब हम गैस ऑन करेंगे तो अच्छे से सीख जाएंगे। तो चलिए गैस को हम ऑन कर लेते हैं। गैस को हमने ऑन कर लिया। तो अभी भी हमारे मसाले इसमें अच्छे से जब भुनेंगे ना तो वो फूल जाएंगे। तो चलिए अब हमें करना क्या है, जो हमने ये सारी फलियां निकाली थी ना आंवले की, इनको हम तेल में डाल देंगे, मसालों के साथ इन्हें मिक्स कर लेंगे। तो सारी फलियां हमने डाल दी। तो अब सारे मसालों के साथ सारी फलियों को हमें अच्छे से मिक्स करना है। और आंवले के जो फ़ायदे हैं आप सब लोग जानते ही हैं कि कितना फ़ायदेमंद होता है आंवला। और आयुर्वेद में आंवले को एक अमृत फल का नाम दिया गया है। ये इतना ज़्यादा अच्छा होता है हमारी हेल्थ के लिए, हमारे बालों के लिए, हमारी स्किन के लिए और हमारे डाइजेशन को ये बहुत अच्छा करता है। डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत ज़्यादा अच्छा रखता है। तो आंवला खाना चाहिए क्योंकि vitamin C भरपूर मात्रा में होता है आंवले में। तो अच्छे से हमने देखिए यहाँ पर इसे मिक्स कर लिया है मसालों के साथ। तो पाँच मिनट के लिए हम इसे ना बिल्कुल लो फ्लेम पर पकने देंगे ताकि मसाले इसमें अच्छे से लिपट जाएं और ये और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए पाँच मिनट बाद आपको दिखा रही हूँ जो मसाले हैं आंवले में कितने अच्छे से लिपट गए हैं और इनकी रंगत देखिए कितना बढ़िया लग रहा है हमारा अचार।
कलर तो देखिए कितना बढ़िया है, कितना बढ़िया, देखने में ही अच्छा नहीं है, खाने में भी सुपर्ब है दोस्तों। बहुत ही डिलीशियस हमारा अचार बना है। इस तरीके से आप बना करके देखिएगा, वाकई आपको बहुत मज़ा आएगा। तो दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही हैं तो फटाफट से वीडियोस को आप लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और जो पास में बेल आइकन है ना दोस्तों, उसे भी आप हिट कर दें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे सबसे पहले। Thank you so much.